गुड मानिंग स्टुडेंट्स आज हम लोग क्लास वान इंगलीज बुक का चेप्टर नमबर टैन मेरी स्लैम का कोसिन अंसार डिसकस करेंगे देखो प्रिव्योज क्लास में हम लोग ये चेप्टर पुरा पढ़ चुके हैं सारा आज कोसिन अंसार का नमबर ए और नमबर बी डिसकस करेंगे पेस नमबर 69 देखो टीक दो करेक्ट एंसार वान नमबर है मेरी हुआ से डेक्स मेरी हुआ से लैम गल और फार्मर मेरी एक क्या है गल है जी आई आरल गल यहाँ पे होगा मेरी हुआ से गल तेन नमबर 2 सी वाच मेकिंग ए डेक्स फोर हार डॉल सी वाच मेकिंग ए ड्रेस उल और फ्रॉक वो उसके डॉल के लिए क्या बना रही थी एक फ्रॉक एफारोशिक प्रॉक फ्रॉक पे टिक करना C was making a frock for her doll Then number 3 The old man was dex The old man was rude, kind or wild The old man was kind यह जो old man थे, यह बहुत दयालू थे यहाँ पे होगा kind, kind पे tick करना Then number B, answer the following questions One number, why did Mary's mother ask her to go up to Clover farm यह पे लिखेंगे Mary's mother ask her to go up to Clover farm to get some fresh eggs Mary की मम्मी किसलिए उसको Clover farm में भेजे थे किसलिए भेजे थे, अंडे लाने के लिए भेजे थे तो लिखेंगे to get some fresh eggs Mary's mother ask her to go up to Clover farm to get some fresh eggs Number two, why did Mary hear while she was returning home Mary, जब घर में आ रही थी, तो उसने रास्ते में क्या देखा Mary's heard a little petter petter behind here Here, then number C, why did Mary ask the, what did Mary ask the farmer Clover, यहां पे लिखेंगे हम लोग Number four, why did the farmer give the lamb to Mary वो farmer किसलिए Mary को अपना lamb दे दिए यह होगा, farmer give the lamb to Mary Because he saw big tears in Mary's eyes QQs, उन्होंने Mary's के आँखों में big tears देखा था वो Mary रोने लगी थी, इसलिए Clover farmer ने दे दिया Mary को अपना lamb ठीके, यह आज का homework है, number A और number B अपने अपने book में लिखना और दिखाना, thank you आपने लब देखाना में लिखाना ए रो झवार किसलिए